प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को उत्रखन के पिथोरागर पहुचे जहां उन्होंने पारवती कुंट में पूजा अरचुना की इस दौरान पीम मोदी डमरू और घंटा बजाते भी नजर आए इसके बाद पीम मोदी गुंजी गाओं पहुचे जहां उन्ह आई टीपीपी और ब्यारो के जवानों के साथ ही साथ इस्थानी लोगों से भी बातचीत की आपको बता दे कि पीम मोदी गुरुवार सुबे पिथोरागर के जोलिंग कॉंग पहुचे जहां उन्होंने आदी कैलाश की पूजा अरचुना की इस दौरान पीम मोदी के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आई टीपीपी के जवानों से मुलाकात की है साथ ही नगाडा बज़ाते भी नसर आए दोनों ही तस्वीर आप देख पा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर है जहां पर पारवती कुंड में पहुचे थे पूजा अर्चिना उन्होंने की है पारवती कुंड में पहुचकर तस्वीर आप देख पारें दूसरी तस्वीर में प्रधान मंत्री आई टी बीपी की जवानों के बीच पहुचे थे जवानों से मुलाकात की इसके अलावा स्थानी अकलाकारों से हस्त करगा उद्ध्योक से जड़ी महिलाओं से बातचीत की यह तस्वीर आप देख पारें और इसी खबर पर हमारे साथ स्टेट हैट उत्रखंड अवनीश प्रेमी जूर चुके हैं जी अवनीश जिस तरह से प्रधान मंत्री आज पिथोड़ागर पहुच रहे हैं भारी जनसभा को संबोधित करेंगे और उसके साथ ही साथ उत्रखंड के लिए 4200 करूर की सौगा भी देने वाले हैं अगर हम खास पास करें तो आज प्रधा मिश्री पूरे उत्रा खंडी को संस्क्रती है उसमें रंगर हुए नजर आए जो पारवपरी परिधान है वो उन्होंने पहने हुए तब पूरे विधी विधान पे साथ उन्होंने शीव मंदी पूजा आरशना अगी और आगी कैलास को भी निहालने का जरस्ते देखता तो निश्चित तोर पर यह दर्शाता है कि प्रधान मंत्री की उत्रा खंड और यहां के धारविक अस्तन है उनके प्रती आज़ता है वो कापी शद्धा इसके प्रती रखते हैं यही कारण रहा कि आज पूरा दि अगर हमें जंग सभा को छोड़ दे तो पूरा दिन प्रधान मंत्री का उत्रा खंड के जो मंदीर है जो पारम परिक परिद्धान है उत्रा उसमें रचे बसे प्रधान मंत्री दिफाई दिए हैं दूसरा मैं आपको यह भी बता दू कि अलमोरा के जागेवश्या धाम में पूजा आर्चना किये काफी देरों वहां रुके और खाथ बात यह कि जो गुंजी गाउं में जो पी सीमान्त इलाका है उत्रा खंड का महां पर उनने आई चीपी के जवानों जो प्रधारों के लोग हैं उनसे भी बात्चीत की और काफी समय उनके साथ बिताया उनके पर बिताया है दूसरा में आपको यह भी बताना चाहूंगा कि हाला कि जो पूजा आर्चना है आधी करास के दर्शन है जाजने राम की पूजा है वो तो पतान मिसले है कि लेकिन उसके अलावा अवो थाई बजे एक जंसबा पिछोड़ागर में है जिसको संबोजित करें करेंगे और 4,200 करोर की जो परियोजना है जिसमें पेजर है शिक्षा है स्वास्तिभाद है बिजली है तूरिजम है खेल है आपता है उसके जो अलग अलग परियोजना है उसकी शोगात भी प्रधान मंत्री उत्रा करिके लोग को देंगे और जिस तरह उम्मीद जताई जा दो शोगात मिलने माली है गरने अरब चैंठीक फहला खेल घंग वासंहों को क्या कुछ भला होने वाला ए प्रधान मंसरी आदी कैलास को पांच वा धाम गोशित कर सकते हैं अगर परधान मंसरी यह बड़ा ऐलान आज करते हैं तो निश्चित तोर पर उत्रा खन के लिए एक अपने आप से बहुत बड़ी सोगात होगी और इसके सासा कुमाओ के लिए भी अपने आपने बड़ी बात होगी क्योंकि ऐसा होने से एक तरफ जहां हमारे तूर्जिम सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा इसके सासा जो इस्थाने लोग हैं उनको भी रोजगार मिलेगा और कुमाओ का एक अलग पहज़ान होगी तो एक तरह से ताह जाए तूरिजम हो बेरोजकारी हो यह सारे शिक्टेप यहां पाक दूर होते ही तो उम्मीद फिला लोग को यह है दूसरा मैं आपको यह भी पता दू कि कैलास यात्रा का पुराना मार्ग है वो बंध है तो उसको खुलने की उम्मीद भी लोग को है पुराना यात्रा मार्ग है उसको खुलने की घोष्टा भी हो कर सकते हैं अगर यह पर प्रदान मंत्री ने की तो निची तोर पर उत्रा खंड के लिए बड़ी बात होगी जी इसके अलावत जिस तरह से स्पिरिच्वल टूरिजम की बात प्रदान मंत्री के साथी साथ मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी की सरकार भी बार बार करती है और उसको बढ़ावा देने के लिए उत्तरा खंड में लगातार बीजेपी की सरकार पुषकर सिंग धामी क सरकार काम करती हुए नजर आ रही है जिस तरह से आप अंदाजा लगा रहे हैं कि यदि कुमाउक शेत्र में पाचवे धाम प्रदान मंत्री की त्वारा घोशित होता है तो उससे उत्राखंड की जनता साथी साथ वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या कुछ लाब मिलेग और क्या कुछ आने वाले समय में बदल सकता है अगर हम इस चारधाम की तो चारधाम की याद्रा जब शुरू होती है तो निश्चित तौर पर जो उत्राखंड के इस्थाने लोग हैं जो गड़भाल के इस्थाने लोग हैं उनको एक तरह से बड़ा बिजनिस मिलता है और निश्चित तौर पर महां भी काफी संख्या में यात्री आएंगे और उसका जो लाब है वो उत्राखंड के लोगों को भी मिलेगा महां जो बेरोज़वारी है बहुत दूर होगी रोज़वार मिलेगा और कही ना कहीं जो हमारा तुरिजम सेक्टर है वो भी मजबूत तो निश्चित तोर से यह एक एतियासिक कदब होगा प्रधान मंत्री का जी इसके अलावा तो लगातार हम यहां पर बातचीत करें थे हमारे साथ स्टेट हेड जुड़े हुए और इसके अब अवनीश हमारे साथ बने रहेगा हमारे साथ राजिश्वर भी अलमोडा से ज पहुच चुके हैं वह तस्वीर हमारे पास सामने आ रहे हैं वह तस्वीर आपको दिखाएंगे अपसे कुछी देर के बाद प्रिथोड़ागर में भारी जिल्सभा को प्रधान मंत्री सम्भूदित करें और इस तस्वीर अलमोडा की हैं जहां पर प्रधान मंत्री पहुचे थे ITPP के जवानों के साथ उन्होंने समय वितीत किया स्थानी लोगों से उन्होंने मुलाकात की स्थानी कारीगरों से हतकरगा उद्योग सजुड़ी महिलाओं से उन्होंने बाद चीत कि और यह तस्वीर आप जो प्रधान मंत्री की देर पा रहे हैं अपने टेल पूज अर्चन कर रहे हैं तस्वीर हम अपने दर्शुकों को दिखा रहे हैं जैसे बिल्कूल अलबोरा में जो जागिश्वर धाम है अपना एक पुरानिक महत्व उसका है और वहाँ परधान मंत्री ने पूजा अर्षना की और अभी कदीर हैं जैसे के आप देख रहे हैं लेकिन आपको फिर लगातार बता रहा हूं कि उट्रा करने कि जो अलग-अलग महा उन्हों महा नें महा के प्रिणान अलग-णार है लेकिन अगर हम बात करें अलमॉड़ाल की तो भून है यह जारी हैं तो जो फिर यह तो दर्म उतार क्या विए प्धान मिस्री अभी पूजा आर्चना कर रहे हैं, उसके बाद वो सीधे निकलेंगा पुछादागड के लिए जहां वो जन सबाव को संबदित करेंगे, जूसरा हम बतातू कि जहां पर प्धान मिस्री जन सबाव को संबदित करने जा रहे हैं, माह साथ हजार से ज्यादा क्योंके बैठने की व्योस्ता महा पर की गई है, कापी सुरक्षा की गई है, तो महा पर और जड़ागा करें सुरक्षा परवंदित कर रहे हैं, जो लोगों से सम्वाद है, जो इस्थाने लोगे उनसे बाचीत है, आईटी बीप के लोगों से साथ प्यारों के जो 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 की दर्चाती है कि प्रधान मंतिर नरेंदर भाई मोदी का उत्रा खल के लोगों के साथ यहां के मठ मंदिरों के ताथ उनका एक विचेस लगाओ है, जूसरा में बता जो कि जो सब्कार ने परियोजिनाई शुरू की है, और जो डवलोगों का काम उत्रा खल में अलद गल्चाती की तरह की है किसा उत्रा खर में हो रहा है, थो कि प्रधान मंत्री के धरonda भागों के बात करें और से साथ इसनल का प्रदहाय ध Halem को विक्सत करने के लिए जो तमाम निर्माड कारे अभी भी वहाँ पर जारी है इसके लावा कुमाउक शेत्री की जो आपने यहाँ पर बात की है क्या लगता है आपको कि मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी जिस तरह से इन्वेस्टर मीट से लेकर इन तमाम चीजों को विक्सत करने में लगे हुए हैं यह जो कदम है जो अग्रडी राजी की क्षणी में उत्राखंड को खड़ा करने का कदम है उनका लक्ष है वो इस तरह के कामों से जल्द ही पूरा हो पाएगा और स्पिरिच्वल टूरिजम क कि बारे में यदि हम बात करें तो कितनी संभावनाएं आप आने वाले भविश्व में निकट भविश्व में देख सकते हैं देखे अभी तैयारी है उत्राखंड को इर्वेस्टर सम्मित हमारा दिसंबर में होना है उसके लिए अभी बहुत बड़े-बड़े करार हुए है तो निश्चित तोरपट डबल इंजल की सरकारे मुख्यमक्रिप उसकर धिन धावी लगातारी है कोशिश कर रहे हैं कि उत अगर हम मैदानी लाखों की बात करें तो महार को विकास हुआ है लेकिन जो पहरी इलाके हैं चमोली हुआ अलबोरा हुआ पितवरा गड़ हुआ वहाँ पर अभी भी कही ना कहीं विकास नहीं हुपाया जो सुधाई मिलनी चाहिए ती वो नहीं मिल पाई आज भी लोग प पर यहां पर ना रहे हैं लेकिन इतना जोब है कि प्रदान मंसरी का उत्राक्राण के लोगों से लगा हुए इस परदेश से लगा हुए यहां के मत-मंदिरों में उनकी आस्ता है चाहिए को के दानात भादिनात हो तो यही कारण है कि बदेशनाथ और के लिए अलग से प्रधान मंतिल का आने के बाद बनती हैं, तो लोगों को उमीद भी है कि प्रधान मंतिल यहां पर हैं, तो निचित तौर पर वो एक बड़ी सोगात उत्राफ़ को देंगे, प्रधान मंतिल अपसे कुछी देर में पिथोड़ागर में जनसभा को भी संबोधित करेंगे, पहाडी क्षेत्रों का जो आपने जिक्र अवनीज जी किया है, अभी वहाँ पर जिस तरह से सोविधाओं की कमी है, कितना जरूरी मानते हैं आप इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना मजबूत हो, तबागी विकास हो सकता हो, और उस तिशा में सरकार के इदि प्रयासों की बात करें, तो क्या कुछ प्रयास किय जा रहे हैं, तेकि बिल्कुल, तमाम ऐसी योजना हैं, जो पूरी परे उन इलाकों के लिए लाइग गई है, जहां पर अभी हम सुविधाओं नहीं दे पाए, और किसी भी सेक्टर में नहीं दे पाए, लेकि इतना ज़रूरी है कि जिस तरह हों इस्टे की शुरुआत इस जब आप हों इस्टे में जाएंगे, तो निशित तोर पर जो इस्टाने लोगें, उनके द्वारा वो हों इस्टे बनाए गये हैं, महा के लोगों से रोजगार भी मिल रहा है, उनकी जो आर्थी किस्टिती हैं, वो भी मजबूत हो रही है, और हों इस्टे के मातियम से ही एक अलग पहचान उत्राखंड की बन रही है, अगर हम बात करें, चोटे-चोटे जो गाओं है, जो दूरस इलाके हैं, सीमात इलाके हैं, पिछ्डे उलाके हैं, अगर हम उनको डवनफ करेंगे, तो निशित तोर पर रोजगार भी बनेगा, और जो बेरोजकारी हैं, वो सामने आ रही हैं कि कैलाश परवत की दर्शन अब भारत से हो सकेंगे, और ये जो मार्ग नया मार्ग खोजा गया है, क्या इसे भी आगे विक्सित किया जा सकता है? पांच वाज़ा भाण सब्सक्राइब करेंगे, तो निशित तोर पर उत्रा खंड के भी बहुत बड़ी सोगात होगी, और इसका अथर उत्रा खंड के दिकास, यहां के टुरिजन सेक्टर, यहां के परियतन, यहां की आर्थी की, यहां की बेरोजगारी पर भी पड़ेग बहुत शुक्रिया, तो लगातार जोस तरह से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्रा खंड के दौरे पर हैं, अलग-अलग जगों पर जाके प्रधान मंत्री ने दर्शन किये हैं, इस समय प्रधान मंत्री अलमोडा पहुचे हैं, पूजन दर्शन आदी कर रहे हैं तो उत्रा खंट के लिए ये सबसे बड़ी सोगात हो सकती है